हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो बच्चों, आज हम एक बहुत अच्छा पाठ पढ़ने वाले हैं, जिसमें एक हम बहुत अच्छी सी कहानी पढ़ेंगे और हमारी इस कहानी का नाम है Imaandar lakadhara। तो आइए अपने इस पाठ को शुरू करने से पहले इसमें आए कठिन शब्द जान लें। वे शब्द हैं लकड़हारा, कुल्हाड़ी, डुबकी, दुखी और जलपरी। अब आप इन शब्दों को बार-बार उच्चारण करिए और इनका लेखन जारी रखिए ताकि कभी इनको लिखने में आपको गड़बड़ी ना हो। तो आइए अपने पाठ को शुरू करते हैं हम। एक गरीब लकड़हारा था। लकड़हारा कौन होता है? जो लकड़ियां काटता है। हाँ, तो एक लकड़हारा था, वह लकड़ियां काटकर बाजार में बेचता था। इन पैसों से उसका घर चलता था। एक दिन जंगल में नदी के किनारे उसने एक सूखा पेड़ देखा। वह उस पेड़ पर चढ़कर लकड़ियां काटने लगा। अचानक उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूटकर नदी में जा गिरी। दुखी होकर, दुखी यानी कि बेचारे को बहुत दुख होने लगा, अर्थात वो बहुत कमजोर महसूस करने लगा क्योंकि उसके हाथ से उसकी कुल्हाड़ी छूट गई, जिससे वो अपना रोजगार चलाता था। क्योंकि वो लकड़ियां बेचता था, उसी से पैसे आते थे और उसी से उसका खाना पीना होता था। लेकिन अब दुखी होकर लकड़हारा रोने लगा। उसके रोने की आवाज़ सुनकर नदी से जलपरी बाहर आई। जलपरी ने कहा, लकड़हारे से उसके रोने का कारण पूछा। जलपरी ने लकड़हारे की कहानी सुनकर उसकी मदद करने की सोची। मदद यानी कि उसकी सहायता। तो जलपरी दुखी हो गई उसके दुख से। जलपरी ने कहा, बताओ क्या हुआ है? तो जब लकड़हारे ने अपनी कहानी सुनाई तो उसने कहा, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। जलपरी ने नदी में डुबकी लगाई और सोने की कुल्हाड़ी निकालकर लकड़हारे को दी। परंतु लकड़हारे ने कहा, यह मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। जलपरी ने फिर नदी में डुबकी लगाई और चांदी की कुल्हाड़ी चांदी की कुल्हाड़ी लाकर लकड़हारे को दी। परंतु लकड़हारे ने फिर मना कर दिया। उसने जलपरी से कहा, जलपरी किसे कहते हैं बच्चों? जल में रहने वाली परी, अर्थात जल की देवी। तो लकड़हारे ने जलपरी से कहा, यह भी मेरी कुल्हाड़ी नहीं है, मेरी कुल्हाड़ी तो लोहे की थी। जलपरी ने पुनः, पुनः यानी कि दोबारा से नदी में डुबकी लगाई और लोहे की कुल्हाड़ी निकाल कर लाई। उस कुल्हाड़ी को देखकर लकड़हारा बहुत खुश हुआ और बोला, यही मेरी कुल्हाड़ी है।
लकड़हारे की ईमानदारी से खुश होकर जलपरी ने उसे तीनों कुल्हाड़ियां दे दी। तो बच्चों, ये कहानी हमें क्या समझाती है? ये हमें ईमानदारी का महत्व समझाती है। ये हमें यह बताती है कि अगर हम ईमानदारी से काम करें तो जीवन में खुशियाँ आने के हम हकदार हैं। अर्थात हमारे जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी अगर हम ईमानदारी से चलेंगे। अगर हम चालाकी दिखाएंगे तो एक न एक दिन इस चालाकी का फल हमें भुगतना पड़ेगा। तो याद रखिए, आप भी ईमानदारी के रास्ते पर चलिए और जीवन में खुशियाँ पाइए। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।